हाई वेलकम टू आरकेश टड़ी आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं कि बीपरो के अंदर हम लोग किस तरह से आनलाइन एक्जाम दे सकते हैं हमारे जो कैंडिडेट हैं उनकी क्या गाइड लाइन है क्या क्या चीज़े उनको फॉलो करने हैं साथ ही साथ उनके लिए special वीडियो बनाए गई है step by step कि आपको कोई भी एक्जाम में प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं चलिए आज की वीडियो को सुरू करते हैं कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट करके ज़रू बताइएगा तो हम लोग सबसे पहले कुछ पॉइंट पर डिसकस करेंगे जैसे कि आप के पास एक तो टेबल होना चाहिए टेबल के आस पास जब जाते हैं यानि टेबल क चाहिए और उनको कुछ requirements जैसे कि हमारे पास system requirement होते हैं जिसमें कि आगे हम बताने वाले हैं कि क्या क्या चीज़े आपको चाहिए system के अंदर getting ready for examination examination के कि सतरह ready होना है वो बताएंगे साथ एक tools आपको इंस्टाउल करने होते हैं तो भी हम साथ में बताएंगे कि कौन तूल है और जो वाइस है वो किलियर होना चाहिए तो हमको चाहिए एक डेक्स टॉप साइज लेप्टॉप चाहिए ठीक है तो नंबर बन आपके पास लेप्टॉप होना चाहिए तब आप एक्जाम दे सकते हैं साथ ही साथ आपकी जो लेप्टॉफ है वह ऑपरेटिंग सिस्टम भिंजैंड मतलब 8 होना चाहिए या उससे एब भाज जैसे 10 भी हो सकता है आपके पास ठीक है तो keen से भाव होना चाहिए यह नहीं कि आपके पास है तो आप्के पास से आप एग्जाम यह को सकते है एक्जाम डे सकते हो लेकिन जहां तरह करी रिजेट का जादे संभवあのओ होता है ठीक है क्योंकि हमने देखे हैं काफी सारी इस्टूरें नहीं है तो आप लोग आराम से दीजिए अगर नहीं है तो आप लोग साइबर पे जा सकते हैं दूसरा बात कि यहां पर आपके पास ब्राउजर होना चाहिए गूगल क्रोम ब्राउजर जो ले टेस्ट वर्ज नहीं है एक हमारे पास आता है असेसमेंट ब्राउजर ब्राउजर टूले इन्नरी यह जरूरत होता है ठीक है वेब कैमरा इने separate room to avoid जहां पर disturbance नहों और आपका separate room होना चाहिए जहां पर कोई आना सके दूसरा की light होना चाहिए ठीक है क्योंकि आपका camera आन रहेगा और यहां पर हमारा जो है microphone जो है over adjustment होना चाहिए और यहां पर हमारा camera जो है वो हमारे आख के सामने होने चाहिए तो यह कुछ चीजें हैं जो कि आपको अपने laptop के अंदर आन होने चाहिए और यहां पर एक last में है close all other windows browser social media apps मतलब और कोई जो आप से message आते हैं कुछ इस तरह से तो सारे चीजों को आप लोग बंद कर लीजेगा एक जाम जब तक दे रहे हमने यहां पर बताया थे आपको कि एक tools आपको install करने है ठीक है तो यहां पर how to install sb tools आपको सबसे पहले यह समझना है कि किस तरह से हम इस tools को install कर सकते हैं तो मैं बता दू कि इस tools का link जो है आपको description में मिलेगा साथी साथ आपके mail पर भी आया हुआ है जो side में आपको दिख रहा होगा कुछ इस तरह से तो वो mail में सबसे पहले जो link दिया गया है उसको click कर लेंगे और click करने के बाद automatic आपको कुछ इस तरह से यहां पर download हो जाए अगर windows 7 है तो 7 वाला पर click कर लेंगे इसके बाद जैसे ही आप लोग वहां पर click करेंगे उसको खोल लेंगे खोलने के बाद कुछ आपको इस तरह से इंटरफेस खुलेगा जहां पर कि आपका एक access token मांगता है क्या मांगता है access token मांगता है जहां पर बगल में दिख रहा ह कहां से है तो यह token नमबर आप यहां पर डालेंगे बीप्रो डैस करके 2020 टू जो है डालेंगे तो आपका यह access होगा start test होगा जिसके अंदर आपके जितने भी requirement होते हैं कि आपका जैसे Microsoft Windows कौन सा है Google Chrome कौन सा है वो सारा चीज़ चेक होगा कि सही है कि नहीं है latest version है कि नहीं ह अगर सही रहेगा तो आप आगे जा सकते हैं टोकन नमबर आपको मिलने के बाद कुछ इस तरह से आपका ID खुलेगी ठीक है जहां पर आपको login करने है कुछ तीन चीज़ों को डाल कर सबसे पहले यहां पर डालना पड़ेगा आपको super set ID number 2 में अपना password और तीसरा में आपक की जो कि सभी student का अलग-अलग होता है तो सब लोग अपना-पना डालेंगे उनी का नाम से खुलेगा इसके बाद फिर आपका जो है यहां पर camera और जो mic होता है वो access होगा तो सभी जितने भी चीज़े आएंगी उस सारे चीज़ों को accept करते जाना है तो यहां पर आपका system अ यहां पर आप लोग start now पर click करेंगे और जब आप एक बार windows खोल देते हैं तो आपको close नहीं करना है ठीक है ध्यान में रखेगा इसके बाद आपका जो है यहां पर एक photo उसी समय click करना पड़ेगा तो click here में download करके आप लोग click कर लिजेगा अपना photo को और आपको photo के इस तरह से यहां पर खीचना है जैसे कि एकदम सीधे रहना है ठीक है कुछ guideline यहां पर दिये गए है जो कि आप पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक कर आप जब exam दे रहे हो तो exam के time में आपको कुछ इधर उधर नहीं करने है जैसे कि यह नहीं करना यह नहीं कर जाना यह भी एक गलत है तो ऐसे नहीं करना है तो बस इतना ही था I hope कि सारा चीज आपको समझ में आ गया होगा अब आप exam दे सकते हैं सभी को all the best को कोई problem हो तो नीचे comment करके आज बता सकते हैं कल से आपका exam है 4 बजे 24 अगस 4 बजे से साम को सभी का start है 7 बजे तक दे सकते ह नहीं है इसकी पीडिया आपको description में मिल जाएगी तो आप लोग वहाँ से download करके इसको पुरा totally देख लीजेगा पढ़ लीजेगा मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाएगे